अपने mobile में play store ki id kaise bana sakte hain। हेलो दोस्तों, आज के इसी वीडियो में जानेंगे कि अपने mobile फ़ोन में play store ki id kaise bana सकते हैं। बहुत सारे लोगों को मालूम नहीं होता है कि अपने mobile में play store ki id kaise bana सकते हैं। तो गाइस आज के इसी वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों आप इसी वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देख लेना, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा। तो दोस्तों आपको भी समझ में आ जाएगा और आप भी अपने mobile में play store ki id बनाना सीख जाओगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आप इस चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन घंटी दिखाई दे रही उसको भी ऑल पर प्रेस कर देना। उसके बाद गाइस आप अपने mobile में play store को ओपन कर लेना है।
से।
अपने mobile में play store ki id आपने ऑलरेडी बना रखी होगी तो गाइस आपको इस प्रकार इंटरफेस दिखाई देगा। तो गाइस आप अपने mobile में play store की दूसरी आईडी भी बना सकते हो और आपको अपने mobile में play store ki id नहीं बना रखी होगी तो गाइस आपको यहाँ पर इस प्रकार इंटरफेस दिखाई देगा। जैसे मैं अपने mobile में अप्लाई कर लेता हूँ, जैसे मैं अपने mobile में अप्लाई कर लूँगा तो गाइस आप अपने mobile में play store ki id नहीं बना रखी होगी तो गाइस आपका पर कंटिन्यू पे क्लिक करके इस प्रकार आपको इस इंटरफेस दिखाई देगा। उसके बाद गाइस आप अपने mobile में क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करके फॉर my self पर क्लिक कर लेना। जैसे उस पर क्लिक कर लोगे तो अपने mobile में यहाँ से अपने फर्स्ट नेम को दर्ज कर लेना। जैसे मैं अपने फर्स्ट नेम को दर्ज करके यहाँ से अपने आप ओरिजिनल नाम को दर्ज करके यहाँ से आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर लेना। जैसे यहाँ पर क्लिक कर लोगे तो अपने mobile में play store ki id होगी वो बनकर तैयार हो जाएगी। और आप अपने mobile में स्टेप बाय स्टेप समझाना चाहता हूं तो गाइस आपका यहाँ पर क्रिएट पे क्लिक करके फॉर my self पर क्लिक कर लेना। उसके बाद गाइस आपका यहाँ पर कोई भी नाम दर्ज करके नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर लेना। उसके बाद गाइस आप अपने जो भी जन्म डेट होगी उसको सेलेक्ट करके आपको यहाँ पर ईयर को क्लिक कर लेना। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर जेंडर पे क्लिक करके कंटिन्यू क्लिक कर लेना। जैसे मैं कोई भी कंटिन्यू कर लेता हूँ। जैसे दोस्तों आपका यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक करके आप अपनी इच्छा अनुसार कोई भी जीमेल आईडी को क्रिएट करके नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर लेना। जैसे उस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा आप अपने mobile में पासवर्ड को यहाँ पर सबमिट करके अपने mobile में play store ki id बना सकते हो। तो दोस्तों आप भी अपने mobile में play store ki id बनाना चाहते हैं तो इस प्रकार बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों ये वीडियो आपको यूजफुल लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। और दोस्तों आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइबर जरूर कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।